हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम वैदिक कालीन अर्थव्यवस्था, समाज, संस्कृति और धर्म के बारे में विस्तार पूर्वक से चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम अर्थव्यवस्था की बात करेंगे। तो यहाँ पर हमें याद रखना है कि हम सिर्फ ऋग्वेद कालीन अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं, ना कि उत्तर वैदिक काल की। तो यहाँ पर जो वैदिक काल है उसको दो भागों में हमने बांटा था, एक ऋग्वेद काल, एक उत्तर वैदिक काल। तो यहाँ पर सिर्फ ऋग्वेद काल की हम चर्चा कर रहे हैं। तो अर्थव्यवस्था देखते हैं ऋग्वेद काल की किस प्रकार से थी। ऋग्वेद आर्य मूलतः ग्रामीण थे, यानी ग्रामीण व्यवस्था थी। इनका मुख्य पेशा जो था वो पशुचारण था और जो कृषि थी वो द्वितीयक पेश, पेशा थी। तो हमें ये बात याद रखनी है कि प्रथम पेशा जो था वो पशुचारण और कृषि जो थी वो द्वितीयक पेशा था। अब पशुचारण में क्या-क्या चीज़ें थी वो देखते हैं। गाय का सर्वाधिक महत्व था। जीवन से जुड़े विभिन्न क्षेत्रों की अभिव्यक्तियाँ गाय के माध्यम से व्यक्त की जाती थीं, जैसे कि धनी व्यक्ति को गोमत, द्रविड़, रेवान और राजा को गोपति। युद्ध के लिए गविष्ट शब्द उपयोग होता था, गेसु, गव्य और गम्य। तो ये सारे के सारे जो हैं गाय से रिलेटेड नामकरण किए गए हैं। समय नापने के लिए गोधुलु शब्द का उपयोग किया गया है। दूरी नापने के लिए गवय-, गवयतु शब्द का प्रयोग किया गया है और पुत्री के लिए दुहिता शब्द का प्रयोग किया गया है। तो जो वैदिक काल का समय है उसमें शब्दावली सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में शब्दावलियाँ ही ज़्यादातर पूछी जाती हैं। जैसे कि पुत्री को क्या बोलते थे तो दुहिता, दूरी नापने का गवयतु, समय नापने के लिए गोधुलु, युद्ध के लिए गविष्ठ, गेसु, गव्य, गम्य। तो इस इस तरह से गायों इतनी महत्वपूर्ण थी कि उनके नाम पर नामकरण भी जो शब्दावली थी वो भी प्रचलित थी। गाय को पवित्र माना जाता था तथा इसे अघन्य मतलब हत्या ना करने वाली यानी बद्ध ना की जाने वाली कहा जाता था। तो अघन्या शब्द जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। गाय के अतिरिक्त ऋग्वेद के लोग भेड़, बकरी, कुत्ते और घोड़े भी पालते थे। ऊंट, हाथी आदि जानवरों से भी परिचित थे। और जो घोड़ा था दूसरा प्रमुख पशु था। पहले तो गाय था और दूसरा प्रमुख पशु पूछा जाए तो वो है घोड़ा। अब यहाँ पर बाघ तथा हाथी की ऋग्वेद कालीन जो व्यक्ति थे उनको जानकारी नहीं थी। तो कभी एग्जाम में पूछा जाए कि किन-किन जानवरों की जानकारी नहीं थी तो बाघ और हाथी की।
गाँवों में चारागाह की सुविधा रहती थी, इसलिए इसकी देख रेख के लिए एक अधिकारी नियुक्त होता था जिसको ब्राजपति कहते थे। तो ब्राजपति जो होता था वो चारागाह की सुविधा रख कराने के लिए अधिकारी होता था। तो ये भी हमें याद रखना है। अब हम द्वितीय पेशा जो था वो तो कृषि था, तो कृषि के बारे में देखते हैं। तो ऋग्वेद में कृषि द्वितीय पेशा हुआ करती थी। ऋग्वेद में एक हजार चार सौ बासठ जो शब्द हैं यानी श्लोक हैं वो कृषि से संबंधित है। और जो ऋग्वेद में चौबीस ऐसे श्लोक हैं जो कृषि की चर्चा यानी करते हैं, यानी कृषि द्वितीय पेशा हुआ करती थी। कृषि शब्द का उल्लेख तैंतीस बार मिला है। तो जितनी बार शब्द का उपयोग हुआ है उसके माध्यम से हम यह अनुमान लगाते हैं कि वहाँ का जो, तो यहाँ पर कृषि शब्द का उल्लेख तैंतीस बार पाया गया है। एक और एक तथा दसवें मंडल में सर्वाधिक विवरण इसका मिलता है। किसका? कृषि से रिलेटेड जो है पहला और दसवां मंडल जो है सर्वाधिक विवरण देता है। इस समय काठ के हल, फाल और बैलों की सहायता से कृषि का कार्य किया जाता था। ऋग्वेद में हल के लिए लांगल, लांगल और शीर शब्द का उपयोग किया जाता था। तो हमें ये शब्दावली भी याद रखनी है, लांगल और शीर। उपजा, उपजाऊ खेत के लिए उर्वरा शब्द होते थे। हलवाहे को कीवीश कहा जाता था। हल से बनी रेखा को सीता कहा जाता था। ऋग्वेद में ऋग्वेद के चौथे मंडल का संपूर्ण मंत्र कृषि कार्य से संबंधित है। तो ऋग्वेद का जो चौथा मंडल है, तो हमने जहाँ पर ये बात की थी एक, एक चार और दसवां मंडल जो है वो विवरण देता है। तो यहाँ पर चौथे मंडल संपूर्ण मंत्र कृषि से संबंध है। ऋग्वेद के एक कथन में अश्विन देवताओं ने मनु को हल चला, चलाना सिखाया था, ऐसा एक कथन मिलता है। अगला है कुलिया या खनिमित्रा, ये शब्दावली थी सिंचाई के कृत्रिम कृत्रिम साधनों का उपयोग किया जाना। तो कुलवाया और खनिमित्रा जो है सिंचाई के कृत्रिम साधनों के लिए शब्दावली उपयोग हुई है। कुएँ को अवल कहा जाता था, बादल को पर्जन्य कहा जाता था, नहर को कुल कुलिया कहा जाता था। तो कुलिया और ये वाला कुलिया दोनों नहर के लिए ही यानी सिंचाई के कृत्रिम साधन के रूप में उपयोग हुए हैं। अगला देखते हैं, अब फसलों की चर्चा करते हैं कि ऋग्वेदकालीन कौन कौन सी फसलें जो है वो उगाई जाती हैं। तो यहाँ पर यव जो है जौ को कहते थे, धान्य यानी अनाज उर्दर कहते थे अनाज मापने का जो पात्र हो यानी बर्तन होता था उसको उर्दर कहते थे। स्थिवी कहते थे अनाज अनाज का कोठार, मतलब अनाज को एक गोदाम या उसमें इकट्ठा करते थे उसको स्थिवी कहते थे। ऋग्वेद वासियों को पांच ऋतुओं का ज्ञान था, ऐसा उल्लेख हमें ऋग्वेद में मिलता है। गाय तथा घोड़े को पवित्र माना जाता था। हाथी की चर्चा पालतू जानवर के रूप में नहीं मिलती है। क्योंकि हमने अभी इससे पहले भी बात की थी कि कौन-कौन से पशु थे, तो पशु में बाघ और हाथी का जो है वो उल्लेख नहीं होता है। बाघ व्याघ्र की भी चर्चा जो है वो नहीं मिलती है। ऋग्वेद में नगर की चर्चा नहीं मिलती है, लेकिन सिर्फ पुर का उल्लेख यहाँ पर मिलता है। तो हमें ये चीज़ें भी याद रखनी है। अगला है, अब महत्वपूर्ण शिल्प की बात करें तो शिल्प में तीन धातुओं का यहाँ पर प्रयोग होता था, सोना, तांबा और कांसा। तांबा और जो कांसा था उसको अयस, आयस का गोतक भी, आयस शब्द भी उपयोग हुआ है तांबा और कांसे को। वस्त्र बनाना यहाँ का जो प्रमुख शिल्प था वो था वस्त्र बनाना। कपड़े बुनने का कार्य नारियां करती थी यानी स्त्रियां करती थी, जिसके लिए ऋग्वेद में सीरी शब्द का प्रयोग हुआ है। तो शीरी शब्द का उपयोग किसके लिए हुआ है? कपड़े बुनने के कार्य, मतलब कपड़े बुनने वालों को। कपास शब्द का उल्लेख ऋग्वेद में नहीं हुआ है, तो कपास शब्द का उल्लेख नहीं हुआ है, ये भी हमें याद रखना है। ऊन जो है, ऊनना शब्द का प्रयोग मिलता है बढ़ई को तक्षण, करघा को तसर, जुलाहे यानी तंतुवाय को वाय और चर्मन को चमड़े का कार्य करने वाले। इसके अलावा लकड़ी की कटाई, धातु उद्योग, चमड़ा उद्योग, बुनाई, कुंभकारी, बढ़ईगिरी, ये सारे के सारे उद्योग उस समय ऋग्वेद काल कालीन होते थे। अब हम चिकित्सा की बात करें तो चिकित्सा में वैद्य जो है वो भीषक यानी भीषण शब्दावली उपयोग की गई है। भीषक को अग्नि अग्नि अश्विन देवता अश्विन देवता जो हैं उनको कहा गया है। और ये क्या करते थे, अंधे को नेत्र देना और पंगु को गति प्रदान यानी कृत्रिम पैर, कृत्रिम कृत्रिम रूप से पैर प्रदान करना, उसको ही गति प्रदान कहा गया है। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल मिले हैं कि अश्विन देवता ने परावृज का अंधापन दूर किया था। दूसरा उदाहरण है च्यवन ऋषि को पुनः जवान बना दिया बना दिया गया था। और युद्ध में जब विश्वपाल के पैर कट गए थे तो उन्होंने उसके कृत्रिम पैर भी लगाए थे। तो हमें ये उदाहरण, तीन उदाहरण ऋग्वेद में मिलते हैं अश्विन देवता के लिए। अगला है ऋग्वेद में कभी-कभी वरुण और रुद्र का भी भीषक के रूप में उल्लेख किया गया है। इस युग में जादू टोना का भी प्रयोग होता था। अब हम दास प्रथा व्यवस्था की बात करें तो दास व्यवस्था जो थी, ऋग्वेद में दास प्रथा व्यवस्था प्रचलित थी। इनके दान देने का उल्लेख प्राप्त होता है। दासों की तुलना में दासियों के दान के अधिक उल्लेख मिलते हैं। दासों का उपयोग कृषि क्षेत्र में न होकर घरेलू कार्यों के लिए होता था। अगला है वाणिज्य और व्यापार की बात करें तो सीमित मात्रा में था। वाणिज्य व्यापार जो है वो सीमित मात्रा में था। पणी नामक अनार्य जो अपनी समृद्धि के बावजूद कंजूसी के लिए प्रसिद्ध थे, व्यापार वाणिज्य से जुड़े हुए थे। तो अनार्य लोग इससे जुड़े हुए थे, ऐसा कहा गया है। पणी नामक व्यापारी आर्यों के शत्रु के रूप में चिन्हित किया गया है क्योंकि वो आर्यों की गाय चुराया करता था, ऐसा उल्लेख मिलता है। वेलवूत एवं तिरुक्ष जैसे पराजित अनार्य सरदार को पुनः आर्य व्यवस्था में शामिल होने का भी विवरण मिलता है। अगली अगली बात करें तो प्रमुख व्यावसायिक वस्तुएँ जो है कपड़ा, चादर और खालें खालें जो हुआ करती थी, इनका ही व्यापारिक प्रमुख व्यापारिक वस्तुएँ थीं, कपड़ा, चादर और खालें। अब हम विनिमय प्रणाली की बात करें तो यहाँ पर विनिमय प्रणाली के रूप में थी गाय, घोड़े एवं निष्क का उपयोग किया जाता था। तो यहाँ पर निष्क जो है आभूषण, स्वर्ण आभूषण थे। हमें ये बात भी याद रखनी है कि अभी तक यहाँ पर नियमित सिक्का विकसित नहीं हुआ था, यानी कि एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु ही प्राप्त किया जा सकती थी। तो निष्क जो है स्वर्ण आभूषण जैसा आ, माना जाता था और यहाँ पर अभी तक नियमित सिक्का नहीं हुए थे। अष्टकर्ण की शब्द से यह विदित होता है कि ऋग्वैदिक आर्यों को संभावित अंकों की जानकारी थी। तो अष्टकर्णी जो है अंकों की जानकारी से संबंधित शब्दावली थी। अगला है बैकनाट जो था ऋण देकर ब्याज लेना, उसको बैकनाट कहते थे। तो ये तो थी अर्थव्यवस्था। अब हम बात करते हैं समाज एवं संस्कृति की, कि किस प्रकार का समाज एवं संस्कृति था। तो ऋग्वेद काल में प्रारंभिक स्थिति में समाज दो वर्णों में था, लेकिन ये वर्ण जो थे वो रंग के हिसाब से थे, एक तो आर्य और दूसरे थे दास। रंगों के आधार पर इनका निर्धारित किया गया था। उग्र प्रकृति के ऋषि अगस्त्य ने दोनों वर्णों का पोषण किया। आगे जब उत्पादन अवधि शेष की स्थिति उत्पन्न हुई तो विष का विभाजन कर दिया, जैसे योद्धा, पुरोहित, सामान्य लोग, लोगों में ये हो गया। इस तरह वर्ण व्यवस्था का आधार अब कर्म हो गया, यानी कर्म के आधार पर एक व्यक्ति योद्धा भी बन सकता था, वो पुरोहित भी बन सकता था। इस तरह से ऋग्वेद में एक स्थान पर एक ऋषि लिखता है कि मैं कवि हूँ, मेरा पिता वैद्य है और मेरी माता जो है अन्न पीसने वाली है। साधन भिन्न भिन्न हैं, परंतु यहाँ पर सभी मिलकर धन की कामना करते हैं। तो यहाँ पर कर्म के आधार पर वर्ण व्यवस्था चुनने की आज़ादी थी। एक राजन्य अपने कर्म से पुरोहित हो सकता था एवं पुरोहित राजन हो सकता था। महर्षि विश्वामित्र क्षत्रिय होते हुए भी कर्म से ब्राह्मण थे। भृगु ऋषि भी भृगु ऋषि के वंशज ने अनेकों राज्यों की स्थापना की। तो भृगु भृगु ऋषि जो थे वो ब्राह्मण थे और उनके वंशज जो है वो राजा यानी क्षत्रिय के रूप में उन्होंने कई राज्यों की स्थापना की, ऐसा उल्लेख है ऋग्वेद में। शूद्र की प्रथम चर्चा ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में की गई है। वैश्य शब्द का भी प्रथम बार यहीं पर उपयोग मिलता है। इसमें चारों वर्णों की उत्पत्ति एक विराट पुरुष के विभिन्न अंगों से बताई गई है। यहाँ कहा गया है कि जब देवताओं ने विराट पुरुष की बलि दी बलि दी तो उसके मुख्य भाग से ब्राह्मण, भुजाओं से क्षत्रिय और उरु भाग से वैश्य और पैरों से शूद्र। तो ये सारी चीजें हैं वो चतुर यानी दसवें ऋग्वेद के दसवें मंडल पुरुष सूक्त में मिलती हैं। तो पहला और जो लास्ट के जो मंडल हैं वो बाद में लिखे गए हैं ऋग्वेद के, तो शायद बाद में इन चीज़ों को जोड़ दिया गया था, लेकिन ऋग्वेद काल में जो वर्ण व्यवस्था थी वो कर्म के आधार पर थी। आगे देखते हैं, इस समय सामाजिक व्यवस्था आधार रक्त संबंध था, समाज प्रतिसत्तात्मक था, परिवार समाज की छोटी इकाई थी, यानी कि सबसे छोटी इकाई समाज की क्या थी, वो परिवार यानी कुटुंब ही था। प्रतिसत्तात्मक परिवार की देखते हैं, प्रतिसत्तात्मक तो परिवार का जो मुखिया होता था कुलपति या सौभाग्य स्वाभाविक रूप से मानवीय तथा करुण करुणाशील होता था, परंतु घर का मुखिया कभी-कभी संतान को क्रूर रूप से भी दंडित करता था। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल कुछ दिए गए हैं। अर्जीगत का पुत्र शुद्ध शेष को एक हजार गायों के बदले में उसके पिता ने बेच दिया था।
ऋषि जादू जा, जुआरी जो थे उन्होंने अपने पुत्रों को बेचा था। इसके अलावा ऋषि विश्वामित्र ने पाँच पचास पुत्रों को घर छोड़ जाने के लिए कहा था और पुत्र अपने पिता की आज्ञा से वो घर भी छोड़ देते हैं। तो इस इस तरह से पितृसत्तात्मक जो मुखिया होती थी उसकी बात बहुत इम्पोर्टेंट होती थी और सभी उसको मानते थे। आगे है संयुक्त परिवार हुआ करता था। चार चार पीढ़ियों के लोग एक साथ रहा करते थे, जिसमें मातृपक्ष और पितृपक्ष के जो लोग थे वो साथ साथ रहते थे। वहीं हम अगर उत्तर वैदिक काल में देखेंगे तो ये चीज़ें जो है वो समाप्त हो जाती हैं और रहती भी हैं और कुछ समाप्त हो जाती हैं। तो अभी हम सिर्फ ऋग्वेद काल की ही बात कर रहे हैं, ये हमें याद रखना है। स्त्रियों की स्थिति देखें तो समाज में पितृसत्तात्मक तत्व की प्रधानता होते हुए भी परिवार में स्त्रियों को यथोचित आदर एवं सम्मान प्राप्त था। बाल विवाह का प्रचलन नहीं था। शादी जो होती थी वो सोलह सत्रह साल की उम्र में हु, हुआ करती थी स्त्रियों की। विधवा एवं अंतःजातीय विवाह यहाँ पर होता था। बहुपति पतित्व के तत्व थे, यानी कि जैसे कि यहाँ पर बहु पतित्व का एग्जाम्पल हम महाभारत काल में देखते हैं, द्रौपदी के जैसे पांच पति थे, उसी तरह से यहाँ पर भी व्यवस्था प्रचलित थी। बहुपत्नी की प्रथा यहाँ पर प्रचलित नहीं थी कि एक पति बहुत सारी पत्नियां रखे, तो इस प्रकार की व्यवस्था यहाँ पर नहीं मिलती है। स्त्रियों का उपनयन एवं शिक्षा का अधिकार प्राप्त था। कुछ विदुषी महिलाएं हैं जैसे कि लोपा मुद्रा, घोषा, अपाला, विश्व विश्वम्भरा, सकता आ, तो ये वाली जो महिलाएं हैं इनका भी हमें याद रखना है, क्योंकि कभी-कभी उत्तरकालीन और ऋग्वेदकालीन स्त्रियों के बारे में एग्जामिनर पूछता है। आगे अनुलोम विवाह भी होता था, जैसे लोपा मुद्रा क्षत्रिय वर्ग की थी, किंतु शादी उन्होंने ऋषि अगस्त्य से इनकी हुई थी। तलाक, सती प्रथा, पर्दा विवाह, पर्दा प्रथा, बाल विवाह, बहुपत्नीत्व प्रथा यहाँ पर नहीं थी और विधवा विवाह यहाँ पर होते थे। नियोग प्रथा प्रचलन में था और विदुषी महिलाएं जो थी उनको कहा जाता था ऋषिका या ब्रह्मवादिनी, इनके लिए शब्दावली उपयुक्त होती थी। और जो स्त्रियां जीवन भर अविवाहित रहने वाली होती थी उन लड़कियों को अमाजू कहा जाता था। तो एग्जाम में कभी पूछा जाए अमाजू किसको कहा जाता था, जो ऐसी स्त्रियां या ऐसी लड़कियां जो जीवन भर विवाह नहीं करती थी। इस स्थिति में यदि पुत्री पिता के घर में रहती है तो वह पिता की संपत्ति की भी हिस्सेदारी हुआ करती थी।
ऋग्वेद में आठवां मंडल में अपाला ने अपनी पैतृक संपत्ति में हिस्सा प्राप्ति का भी उल्लेख मिलता है। स्त्रियाँ सभा एवं समिति में भाग लेती थी, साथ ही वे पति के साथ यज्ञ में भी भाग लिया करती थी। आगे है विवाह में पिता की अनुमति सहमति आवश्यक थी, तथापि स्त्रियों को स्वयं विवाह संबंधी अधिकार भी प्राप्त थे। ऋग्वेद में समनों यानी उत्सवों का उल्लेख है, जिसमें कन्या स्वयं अपने पति का वरण कर लेती थी। अग्रज के पूर्व विवाह करने वाले अनुज को परिवृत्त परिवृत्त कहा जाता था। तो ये भी हमें शब्दावली याद रखनी है कि परिवृत्त किसको थे, किसको कहा जाता था? अग्रज के पूर्व विवाह करने वाले अनुज यानी छोटे भाई, अग्रज मतलब बड़ा भाई। अगला है ऋग्वेद के विवाह सूक्त में विवाह संस्करण का विस्तृत विवरण मिलता है। विवाह के समय तक प्रायः वर वधु एक दूसरे से अपरिचित होते थे। विवाह के अवसर पर वधु एक विशेष प्रकार के वस्त्र को धारण करती थी जिसे बधुई कहा जाता था। तो बधुए को बधुए शब्द क्या है? वधु एक विशेष प्रकार का वस्त्र धारण, वस्त्र से रिलेटेड है ये। अब हम बात करते हैं भोजन एवं वस्त्र की। तो शाकाहारी मांसाहारी दोनों थे। भोजन के एक स्थान पर दूध से पकी हुई खीर का भी उल्लेख मिल मिलता है, जिसको क्षीर पकोदन कहा जाता है। यानी कि आज की जो जैसे खीर बनाते हैं उस ए, कुछ कुछ उसी तरह। जौ और सत्तू को दही में मिलाकर खाते थे, जिसको करब कहा जाता था। तो ये भी हमें याद रखना है। अब नशीले पेय पदार्थों की बात करें तो सोम और सुरा प्रचलित थे। सुरा जो था वो साधारण अवसरों पर पिए जाते थे, लेकिन सोम जो है वो सोम यज्ञों के अवसर पर पिए जाने वाले नशीले पदार्थ था। नौवां मंडल जो है इसी विस्तार से चर्चा करता है, यानी सोम के बारे में चर्चा करता है ऋग्वेद का नौवां मंडल। सोम का पौधा पहाड़ों पर विशेष रूप से मंजूवत पर्वत पर मिलता, मतलब उत्पन्न होता था। आगे है मांसाहारी की बात करें तो मांसाहारी जो है किन किन का होता था? बैल, भेड़, बकरी का मांस खाया जाता था। अघन्या यानी गाय को बध ना करने योग्य बताया है। और नमक और मछली का प्रयोग करना ये लोग जानते नहीं थे, ऐसा उल्लेख ऋग्वेद में हुआ है। तो नमक और मछली का उल्लेख नहीं, प्रयोग नहीं किया जाता था। अगला है आगे हम वस्त्रों की बात करें तो ऋग्वेद काल में सूत, ऊन और मृग चर्म से बनाए जाते थे वस्त्र। गांधार प्रदेश में भेड़ जो थी बहुत प्रसिद्ध थी, उनके लिए वस्त्र तीन प्रकार से पहने जाते थे। एक तो नीवी, कमर से नीचे पहने जाने वाले वस्त्र को नीवी कहते थे। वासस जो थी वो कमर के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र था और अधिवासस जो था वो चादर या ओढ़नी कही जाती थी। लोग वस्त्रों को सिलने तथा काटने की कला भी जानते थे। नाई को बापता कहते थे, यानी यहाँ पर बाल काटने के लिए नाई भी हुआ करता था, तो बापता जो है वो नाई के लिए उपयुक्त हुआ है। अब हम आभूषण की बात करें तो कर्ण शोभन कान के आभूषण हुआ करते थे। कुरीर सिर पर धारण करने वाला आभूषण होता था। निष्क एवं मणि जो थे गले का आभूषण था। रुक्ष्म जो है वक्ष का आभूषण था। योचनी जो थी, ज्योचनी ज्योचनी जो थी अंगूठी अंगूठी या इस प्रकार का कोई आभूषण हुआ करता था। प्रावृत्त जो है कान की बालियाँ हुआ करती थी। शुर जो है वो उस तरह हुआ करता था। तो ये शब्दावली शब्दावली भी हमें याद रखनी है, इम्पोर्टेंट है। अगली बात करें तो हम शिक्षा की, तो मौखिक रूप से प्रदान की जाती थी यहाँ पर शिक्षा। और शिक्षा जो है सात ऋग्वेद के सातवें मंडल में शिक्षा की चर्चा की गई है। विद्यार्थी के अर्थ में ब्रह्मचारिन का उपयोग हुआ है, यानी विद्यार्थी को ब्रह्मचारिन कहा का, कहा गया है। और इसका जो उल्लेख है वो दसवें मंडल में और सौवें सूक्त में हमें मिलता है। अब विषय कौन सा विषय था, तो वेद जो था वो विषय था। इसके अलावा छंद शास्त्र, अनुष्ठान, गणित, ज्यामिति, ज्योतिष, भूगोल आदि अध्ययन के लिए प्रमुख विषय हुआ हुआ करते थे। और ये सारे के सारे जो है वो छंदोग उपनिषद में अध्ययन के विषयों की सूची दी गई है। आगे मनोरंजन की बात करें तो मनोरंजन में रथ की दौड़ हुआ करती थी, शिकार और गायन, नृत्य करना, जुआ खेलना, नौटंकी, त्योहार मनाना। इसके अलावा शैलूष शब्द का भी उपयोग उपयुक्त हुआ है जो अभिनेता के रूप में किया गया है। वंश नर्तिन यानी कलाबाजी करने वाले, और ये दोनों शब्द जो हैं वाजसनेयी संहिता में हमें मिले हैं। आगे देखते हैं ऋग्वैदिक कालीन धर्म की बात करें तो यहाँ पर धर्म जो था, धर्म कोई एक कोई धर्म नहीं था। यहाँ पर सब लोग जो थे ज़्यादातर प्रकृति के महत्व को था, मतलब प्रकृति की ही पूजा करते थे और प्रकृति का ही इन्होंने देवीकरण किया है। और इसके अलावा बहुदेववाद की यहाँ पर उल्लेख हुआ है, अंतरिक्ष के देवता, आकाश के देवता, पृथ्वी के देवता। तो एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे, भौतिक सुखों पर बल देते थे, यानी कि ये लोग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जीवित रहकर भौतिक सुखों को प्राप्त करना चाहते थे।
स्तुति पाठ करते थे, प्रार्थनाएं करते थे, याज्ञिक कर्मकांड करते थे, लेकिन सरल और सहज ढंग से कि बहुत सरल और सहज तरीके से हो जाए ऐसा याज्ञिक कर्मकांड करते थे। देवताओं का मानवीकरण कर दिया गया था तथा देवियों का भी महत्व था, लेकिन वो बहुत ही कम दिखाई देता है। बलि अर्पण प्रथा थी, लेकिन यहाँ पर किसी जानवर की नहीं बल्कि शाक, जौ, फल और इन फूल आदि की जो है वो बलि अर्पण करने की प्रथा थी। आगे बात करते हैं, यहाँ के लोग मरना नहीं जानते थे, मरना नहीं चाहते थे, मतलब वो भौतिक भौतिकवादी थे, भौतिक सुखों को प्राप्त करना चाहते थे, इसलिए वो पुनर्जन्म और परलोक का भाव इनमें नहीं था। मूर्ति पूजा की संकल्पना यहाँ पर नहीं हुई थी। यास्क ने निरुक्त में देवताओं को तीन भागों में विभाजित किया है, पृथ्वी के देवता, आकाश के देवता और अंतरिक्ष के देवता। तो पृथ्वी के देवता में अग्नि, पृथ्वी, सोम, बृहस्पति, बृहस्पति, अरण्य और सरस्वती। आकाश देवता में अग्नि, रुद्र, इंद्र, आप, प्रवच, मारुत और अंतरिक्ष के देवता में अग्नि, सूर्य और अदिति, मित्र, उशन और उषा। तो अग्नि जो है वो तीनों में है और सबसे प्रमुख जो है इंद्र हुआ करते थे। तो इंद्र की सबसे पहले कुछ प्रमुख देवताओं की चर्चा करते हैं, जिसमें इंद्र है। इंद्र ऋग्वेद में सर्वाधिक लोकप्रिय देवता थे। तो पूछा जाए ऋग्वेद काल में या वैदिक काल में सबसे लोकप्रिय देवता कौन से थे, तो इंद्र जो थे वो सबसे लोकप्रिय देवता थे ऋग्वेद काल के, उत्तर वैदिक काल के नहीं, ऋग्वेद काल के हैं। तो इनका उल्लेख जो है 250 बार हमें मिलता है। <clears throat> इनका उपमा उपनाम देखें तो युद्ध का देवता, सोमापा, वर्षा, पुंडरीक, अत्यसूरीजीत, व्रता, सुरहंता, सुनासिर, रथेष्ठ, विजेंद्र और वज्रधारी, ये सारे उनके उप उपनाम थे। इनका जो हथियार था वो वज्र था। स्थान मतलब वो कहाँ रहते थे, तो इंद्र और अग्नि जो है हजार स्तंभों के महल में रहते थे, ऐसा उल्लेख मिला है। अब अग्नि की बात करें तो दूसरा प्रमुख देवता है, इसका उल्लेख 200 बार हुआ है और तीनों देवताओं में ये यानी आकाश, पृथ्वी और जो हमने देखा था ना यहाँ पर कि पृथ्वी, आकाश और अंतरिक्ष तीनों में ये रहता है, तो ये दूसरे दूसरा प्रमुख देवता था। वरुण की बात करें तो तीसरा प्रमुख देवता है, इसका उल्लेख तीस बार हुआ है। ये जल के देवता के रूप में प्रसिद्ध है। वरुण की चर्चा बोगजकोई के अभिलेख में भी मिलता है। तो बोगजकोई के अभिलेख में मित्ती, मिनत्ती और हित्ती कबीला हुआ करता था। उनके सरदारों ने कस्में खाई थी और संधि की थी। किन किन देवता की? इंद्र की, मित्र की, वरुण की और नासत्य की। तो हमें ये देवताएं भी याद रखने हैं। तो ये वाले जो है point of exam point of view से बहुत इम्पोर्टेंट है।
सोम देव सोम देवता की बात करें तो ये नौवें मंडल में उल्लेख मिलता है इनका। मूल निवास इनका स्वर्ग बताया है। इनकी प्राप्ति जो है सोम के पौधे मुंजवत पर्वत और गौरी नदी के तट पर ये पाए जाते थे। इनका उपनाम था अंधसु, रस, पितु, पीयूष तथा अमृत। औषधि तथा वनस्पति का स्वामी इनको माना गया है। अब बात करते हैं मित्र की, तो वरुण से संबंधित देवता है मित्र। शपथ तथा प्रतिज्ञा का देवता भी इनको माना गया है। यम जो है मृत्यु के देवता थे। अश्विन जो थे इनको नासत्य भी बोलते हैं। ये दुर्घटनाग्रस्त नाव के यात्रियों की रक्षा करते थे और अपंग व्यक्ति को कृत्रिम पैर प्रदान किया करते थे। साथ ही चिकित्सा के भी ये देवता थे। और रुद्र जो थे अनैतिक आचरणों से संबंध मानते थे रुद्र को। पूषण जो थे ये सड़क, पशुपालक और चारागाह के देवता थे। और ऋग्वेद में कुछ देवियों की भी चर्चा मिलती है, जैसे कि उषा, अदिति, निशा यानी रात्रि, अरण्य यानी जंगल की देवी, सरस्वती नदियों की देवी और पृथ्वी। इसके अलावा ऋग्वेद में दो जैन तीर्थंकरों के नाम भी मिलते हैं, जिन और अरिष्टनेमि का भी उल्लेख हमें मिलता है। इसके अलावा ऋग्वेद में ओम भूर्भुवः स्वः नाम से प्रसिद्ध जो गायत्री मंत्र मंत्र संबंध है, इसमें देवी सरिता की उपासना की गई है, तो ये इसका उल्लेख भी मिलता है। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। तो ऋग्वेद कालीन जो हमारा टॉपिक था वो यहाँ पर समाप्त हो जाता है। अब जो अगला टॉपिक आएगा उसको उत्तर वैदिक काल को देखेंगे। तो उत्तर वैदिक काल में सबसे पहले हम उसके सोर्स के बारे में देखेंगे, कौन-कौन से सोर्स थे। जैसे इसमें हमें बोगजकोई का अभिलेख और जो ऋग्वेद है ये ही मिलते हैं स्रोत। लेकिन उत्तर वैदिक काल में बहुत सारे सोर्स और बढ़ जाते हैं। जैसे जैसे हम इतिहास में आगे बढ़ते जाएंगे हमारे सोर्स भी धीरे मतलब साथ साथ बढ़ते जाएंगे। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। और अगर अगर किसी को पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वो वहाँ से डाउनलोड कर सकता है। अगर ये टॉपिक आपको पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। और आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।